नमस्कार मित्रों, लीगल नॉलेज के इस सेगमेंट में आपका स्वागत है। Online Payment के इस दौर में किसी गलत बैंक खाते में पैसे ट्रांसफर होने पर टेंशन बढ़ जाती है कि आखिर अब पैसा कैसे वापस आएगा। हम आज इस वीडियो में आपको तीन ऐसे काम के टिप्स बताने जा रहे हैं जो आपको गलत खाते में पैसे डालने के तुरंत बाद करने चाहिए। एक, सबसे पहला काम जो आपको करना है वह यह है कि अपने बैंक ब्रांच विजिट करें और घटना की पूरी जानकारी मैनेजर को दें, जैसे कि आपने किस अकाउंट में गलती से पैसे ट्रांसफर कर दिए हैं आदि। ऐसा करने के पीछे का कारण यह है कि जल्द से जल्द इस मामले में एक्शन लिया जा सके। अगर पैसा ट्रांसफर करते समय आईएफएससी कोड गलत हो जाता है तो ऐसे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बैंक खुद ब खुद सात दिनों में पैसा रिफंड कर देगी। दो, यदि आपका खाता और रिसीवर का अकाउंट एक ही बैंक में है तो ऐसे में बैंक इस मामले में रिसीवर से कॉल या फिर ईमेल के जरिए संपर्क करता है। अगर वह पैसे देने के लिए तैयार हो जाता है तो इस केस में सात दिनों के अंदर बैंक आपको पैसे रिटर्न कर देगा। तीन, अब सवाल आता है कि अगर रिसीवर पैसे देने से मना कर देता है तो फिर क्या होगा? अगर आपके भी मन में यही सवाल उठता है तो बता दें कि ऐसे में आप रिसीवर पर एफआईआर दर्ज करवाकर कानूनी रूप से अपने पैसे निकलवा सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। ऐसी ही रोचक और उपयोगी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।